नमस्कार दोस्तु। दोस्तु सैंसकर्ट सिक्सन वीडियू के आज में लेकर आया हूँ टोप 50 महत्वपूर्परसन दोस्तु। ये 50 महत्वपूर्परसन है दोस्तु। जैसे 2017 से लेकर 2019 के मद्दे जो बढ़तियां हुई थी और जिन में जिस परकार के क्यूसन आये थे उस और विसेसकर जो साथी रीट की तियारी कर रहे हैं. पहला कि असना आपकी स्क्रिन पे. गुरूमुक होता है. जो बहसन कोसल से, सरवन कोसल से, लेकन कोसल से या पठन कोसल से गुरू मुक कैसा सादन है? किस कोसल का सादन है? सरवन कोसल का सादन है दो नमर उप्सन आपका यहाँ पे सही रहेगा दोस्तु Next Question में चलते हैं Question Number 2 की ओर सेंसकर्थ अध्यापक से सर्वे दर्षे साधनम विदेते पर्तिकृती शामपट है दूरदर्षनम दवने अभिलेक है सेंसकर्थ अध्यापन से सर्वे दर्षे इनमे से साधन कौन सा है दूरदर्षन तीन नमर ओप्सन क्या रहेगा आपका सही रहेगा क्यों से नमबर तीन में चलिए सेंसकर्थ बासा सिक्सन समे अगर आप किसी नगर की बोगोली की इस्ततिम गंतुम कसे अधिगम साधन से पर्योगे कृतुम सकियते सेंसकर्थ बासा सिक्सन के समे अगर आप किसी नगर की बोगोली की स्ततिय है उसके बारे में अधिगम जो अधिन करवना चाहते हैं तो अधिगम साधन है वो कौनसा आपर योग करेंगे मान चित्र से, रेखा चित्र से, पत्र से या स्याम पत्र से मान चित्र से, ए ओप्सन आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा Next question में चलते हैं पाटे पुस्तक से इस्तानम सिक्सने महत्वपुन विदत्ते बाल का नाम ग्यान से सीमाया विस्ताराए वेवारिक ज्यान से संपदानाए चात्रे सु स्वाध्यायं परती रुच्या उत्पादनाए उप्योगताम सर्वे साम उदेशनाम संपदनाए यहाँ पे पूचा है कि पाटे पुस्तक है यह सिक्सन के अंदर इसका जो इस्तान है उससे क्या मेहत्वपून है पाटे पुस्तक है जो तो यह तीनु के तीनु है जो पाटे पुस्तक की दरश्टी से मेहत्वपून विसेशता हैं हैं सही रहेगा आपका चार नमर उपरियो पूचे क्या है शिक्सन विदियों के समेकरण के अनुसार सिक्सिया इस्तर के उनत्ती में साहिक है मुल्यांकन दो नमर उप्सन आपका सही रहेगा नेक्स्ट में चलते हैं चात्रा नाम ग्रहे कारिये से मुल्यांकनम भवितुम सकोनती यहां पे दोस्तु बाहे मुल्यांकनें नहीं है बाहे मुल्यांकनम साकसात कारें आंतरिक मुल्यांकनें या संभासनें ग्रहे कारिये उसके द्वारा जो मुल्यांकन किया जाता है चात् नमर उप्सन आपका सही रहेगा कि उसर नमर साथ सला का परिक्षिया बहुती मोखिक अंतरगता लिखिता अंतरगता उभ्या अंतरगता या परसना अंतरगता पूचा क्या जो सला का परिक्षिया है वो किसके अंतरगता आती है सला का परिक्षिया है आपकी मोखिक परिक्ष सथत मुल्यांकन या परिक्सेया सही दों का देन्नी कारीय कि जो परिक्सेयां उनका mają को योnicos होता है सथत मुल्यांकन तीन नमचि करते मौखिक परिक्सया कसे कोसलत से मुल्यांकनम कृत्वूम नै सकियते सर्वन से पतन से बासन से या लेखन से बात किसकी कर रहे हैं मोखिक प्रिक्सया कसे कोसल में मुल्यांकन नहीं कर सकते हैं लेखन के अंदर चार नमरों उप्सन आपका सही रहेगा नेक्ष्ट में चलते हैं वेवहर कोसल म इतसे गुण से गुण से ग्रणम कस्माद विदे भवीत वेवहर कोसल म ये गुण है ग्रण करने वाली विदी कोन से पाठे पुस्तिक विदेत व्याकरण अनुवाद विदेत पाठ साला विदेत या पर्तेक्स विदेत सही रहेगा आपका option number 4 पर्तेक्सविदत चार number option नेक्स्ट में चलिए प्रोपेसर वीपी बोकिल मोहदेन कै विदी पर्तिपा दिता है पर्तेक्सविदी, व्याकरण विदी पाटे पुस्तक विदी या व्याक्या विदी वीपी वोकिल मोदे ने पर्तेक्स विदी पर्तिपादित की थी और एक क्यूसन इससे जो आता है वो आता है कि मातर बासा का परियोग पर्तेक्स विदी में नहीं होता है और जो लाश्ट एकजामें हुए उसमें भहुत बार ये क्यूसन आया एकजाम में तो इसक्यूसन का ध्यान से रखें आगे चलेए क्यूसन नंबर बारा की और हर बार ये टैप पंचपदी इतस्य विदी विक्सितम रूपम किम विसलेशनात्मक विदी, मुल्यांकन अह विदी, व्याकरन अह विदी या व्याक्या विदी अरबर्टी पंचपदी है दोस्तु इसका जो विक्सित रूप है वो कौन सा है? मुल्यांकन विदी है दो नमर उप्सन सही रहेगा नेक्स्ट में चलिए बावा अभिवेक्ते सर्वोतम साधनम विदेते व्याकरनम सुत्रम भासा या सलोका है बासा तीन नमर उप्सन सही रहेगा क्यों से नमर चोधे में चलते हैं सैंसकर्थ भासा या सिक्सना है कोसला नाम स्वाभावी करम हैं विदेते जो सैंसकर्थ भासा सिक्सन के कोसल है उनका स्वाभावी करम क्या होता है दोस्तों स्वाभावी करम तो देखे स्वाभावी करम बता देता हूं मैं आपको पहले सबसे पहले आता है सरवनम दो नमर पे आता है बासनम तीन नमर पे आता है पठनम और चार नमर पे आता है लेखनम मारिया मॉन्टेशरी के अगर हम बात करें तो अंत में जो पटनम और लेकनम आते हैं सोभावी करम में वहाँ पर परिवर्तन करना है वहाँ लेकनम को पहले लेना है और पटनम को बाद में लेना है मारिया मॉन्टेशरी के अनुसार और मारिया मौन्टे स्री ने लेखनम प्रबल दिया था एग नमर ओप्सेन आपका यहांपे क्या रहेगा सही रहेगा क्यों से नमर 15 सैंसकर्थ सिक्षने से परियास से है सयात ए उद्रवे मुक है, अदो मुक है, अंतहर मुक है यए बहु मुक है सही रहेगा बहु मुख है, सैंसकर सिक्षन का जो परियास है बहु मुख, सभी और है दोस्तों, आगे चलिए, क्यूसर नमबर है आपका सोला, अभीने कती विदो भहुती, दूवी विदो, चतुर विदो, त्री विदो, पंच विदी, अभीने, अभीने है, ये कितनी विद मुस्तकम, दूरदर्सनम, श्याम फलकम, बात किसकी कर रहे हैं, दर्से और सर्वे सादन, अब मित्रु यहाँ पे भहुत सारे साथी क्या कर देते हैं, पर मुख सादन जैसे ही पूचा जाता है, तो स्याम फलक कर देते हैं, स्याम फलक दोस्तों, दर्से होता है, सर्वे न गया है दरसे साधनों में सर्वोतम साधन होता है आपका स्याम फलक, स्याम फलकम मतलब बलेक बोर्ड, आगे चलिए कि उसन की ओर, उन्निस नमर कि उसन है, पाटे पुस्तक से उदेशानी संती, पाटे पुस्तक का उदेश से होता है, देखे, बाल का नाम ग्यान से सीमाया व विष्थार करना वेवारी ज्यान होता है उसकी प्रेरना देना चात्रा नाम कलपना सकते विकास उप्रियूक तणी त्रेनी अपिया नि उप्रियूक सभी उप्रियूक तीनों के तीनों सही है यहाँ पे चार नंबर है जो आपका सही रहेगा क्योंसर नमबर बीज की ओर चलते हैं वस्तुनिष्ट परिक्सायाम, सलाका परिक्सायाम, निमंद परिक्सायाम या अंत्याक्सरी परिक्सायाम सलाका परिक्साया के अंतरगत दो नमर उप्सन आपका सही रहेगा क्योंसर नमबर बाइस है उप्चारात्मक सिक्सनम सही रहेगा आपका उप्चारात्मक सिक्सन मुल्यांगने ओप्सन एक सही रहेगा क्यों सन नमबर 23 देखिए वस्तुनिष्ट परिक्साया परकारा बहुंती वस्तुनिष्ट परिक्साया के परकार है बहुत समाधान परसना वस्तुनिष्ट परिक्साया के परकार है रिक्ति पूरणम और सत्य निरने ये तीनू के तीनू है जो आपके वस्तुनिष्ट प्रिक्ष्या के परकार हैं उपरियूगता सरवे चार नमर ओप्सन सही रहेगा चात्र से ग्यानात्मक चेत्र से परिक्सनम कृत्तुम सकेती अधिनेन परिक्सयाह पाटे पुस्तकेन या भासनेन ग्यानात्मक चेत्र का परिक्सन चात्रों के परिक्सया से ओप्सन दो सही रहेगा नेक्ष्ट में चलते हैं, चात्रा नाम बाव परकाशन सक्ति का विकास चात्रू का, किसमें होता है, वाद विवाद विदी के अंदर, एक नमर उप्षन सही रहेगा, नेक्ष्ट क्यों सने है, भारतिय सैंसकरते श्रक्षनाय का बदती नित्रम उप्युक्तह भवती, बंडारकर पदती, प्रमप्रागत पदती, पाटे पुस्तक पदती, निर्बाद पदती बारते संसकर्ते सरक्षन के लिए कोंसी पदती उप्यूगत है प्रमप्रागत पदती दो नमर उप्शन सही रहेगा Next में चलते हैं सिक्सने सोलब्य संपादनम इतिकस्या पदते, उदेश्यम अस्ती, निर्बाद पदते, बंडारकर पदते, पाटे पुस्तक पदते या प्रमप्रागत पदती पाटे पुस्तक पदती का ये उदेश्य है सिक्सने सोलब्य संपादनम Option तीन सही रहेगा Question number 28 कैस सिक्सन सिदानता है मानसिक विकास से तीवर गति मादे धाती कौन सा सिक्सन सिदानता है जिसमें मानसिक विकास तीवर गति से होता है दोस्तों किसके अंदर अब्यासस से सिदानत, रूचे सिदानत, मोखिक कारिये से सिदानत, सक्रिय तयास सिदानत अगर आप किसी काम में सक्री रहेंगे तो आपका मानसिक विकास तिवर गति से होगा नेक्स्ट में चलिए क्यूसर नमर 29 कह सिदान्त किरिया सिल सिदान्ते इती नाम ना गये थे यानि कौन से सिदान्त को किरिया सिल सिदान्त के नाम से भी जानते हैं क्योंकि अब्यास आप किसी चीज का करेंगे तो आप किरिया सील रहेंगे आगे चलिए कती विदेशू कोसलेशू नेपुने संपाधनम बासाया सांकेतिक परियोजनम अस्ती तरिये विद्यू, चत्तुर विदेशू, द्वी विदेशू, पंच विदेशू, चत्तुर विदेशू, दो नमर ओप्सन सही रहेगा क्योसर नमर 31, चात्रा नाम द्वित्यो लक्सिता अधिगम विशेस है, किम नाम है कोसलम अस्ती तो छात्रू का दिवित्य लक्सित अधिगम विशेश नाम कोसल है कौन सा है दोस्तों सर्वन पटन भासन या लेकन सर्वन एक नमर पे आता है दो नमर पे आता है भासन तो दिवित्य हो गया तीन नमर उप्सन सही रहेगा नेक्ष्ट में चलिए अधिगम परकिरिया में किसकी विशेश भूमी का है दर्से उपकरणा नाम, दर्से सर्वे उपकरणा नाम, सर्वे उपकरणा नाम, दर्स पत्र का नाम, सही रहेगा आपका यहां पे option number 2, अधिगम प्रकिर्या में दर्से सर्वे उपकरणू की विसेश भुमी का होती है क्यूसर नमर चोतीस है, मस्तिक्स यंतरे से अपर नाम है किम, दूरदर्शनम, धवनी पंजी का, बासा पंजी का, संगनकम, मस्तिक्स यंतर, यानि मस्तिक्स यंतर का अपर नाम क्या है दोस्तु, क्या नाम है, संगनकम, चार नमर उप्शन और इंपोर्टेंट क्यूसर नही ये मुल्यांकनेन चात्रे से पुर्णतेया कि मापीतुम सक्येति वेदूसेयम चात्रियम वेक्तित्वम प्राति भैयम सही रहेगा आपका वेक्तित्वम option 3 सही रहेगा next में चलीए बहुत सलोक है बहुत सलोक कंटस्ति करणम कस्या परिक्सायाम अपक्से येति अंत्याक्सरी परिक्सायाम, सलाका परिक्सायाम, वस्तुनिष्ट परिक्सायाम या निमन्द रूपी परिक्सायाम सही रहेगा आपका अंत्याक्सरी परिक्सायाम साखसातकार का परिक्साया आयो जितनती साखसात के अंदर कौन से परिक्सिया होती है मोकीक परिक्सिया दो नमर ओप्सन सही रहेगा सांसकर्थ सिक्सन में मुल्यांकन का परियोजन क्या होता है मुल्यांकन का सामाने सिक्सनम, परसिक्सनम, विशलेसनात्मक सिक्सनम या उपचारात्मक सिक्सनम सैंसकर सिक्सनम में मुल्यांकन का प्रियोजन होता है उपचारात्मक सिक्सन करना चार नमर उप्सन सही रहेगा नेक्स्ट यूसन है प्रिस्कृत है परसन पत्रे निर्मान अवसरे कसे उपादियता वरते ग्यानात्मक पक्स से भावात्मक पक्स से किरियात्मक पक्स से या उप्यूगत है उप्रियूगत है पक्स से सही रहेगा दोस्तों, प्रिस्कृत परसन निर्माण के समय जो ज्ञानात्मकपक्स, भवात्मकपक्स और किरियात्मकपक्स है, इनकी उपादियता रहती है, उपर्यूग सर्यवे चार नमर उप्सन सही रहेगा, क्योस सह नमर चालिस, छात्रा सर्वन उपेकसाया पतनेन कूसर नमर 42 है क्योसर नमर 42 है पाठे पुश्तक निरमाने आन्तरिक पक्स का सिद्दान्त है रोचकता, सोधेश्यता, विवारिगता पूरव उक्ता तरियेपी यानि कि टीनों के टीनों है, पूरुवे में दिए गए टीनों के टीनों, ओपसन चार सही रहे गा, क्यूंसर नमबर 43 है, रिक्तिस्तान पूर्णम सत्याई सत्य निर्निम, बहुँ समाधान परसनास्तर इत्य परकारा कस्या परिक्साया संत्य। ओप्शन दोस सही रहेगा, नेक्स्ट यूसन है आपका, सिक्ष्या छेतरी उपचार इत्ती सब्दस से को अर्तम, उपचार का क्या अर्थ होता है सिक्ष्या छेतर के अंदर, सर्वे विदी दोसा नाम निराकरण, सबी विदियों के जो दोसे उनका निराकरण करना, आगे च भाव अगर आप परकट कर रहे हैं, बोलकर भाव परकट कर रहे हैं मतलब किसमें बासनम के अंदर, नेक्स्ट में चलते हैं, सेक्सिक अनुसंदान परसिक्षन परिसदा, कत्मे वर्से आंतरिक मुल्यांकन से उपरी बलम दतम, जो सेक्सिक अनुसंदान परसिक्षन परिस नेक्ष्ट में चलते हैं उपकारिका अभवत वार्ताला पदती प्रंप्रागत पदती व्याकरन अनुवाद पदती या पाटे पुस्तक पदती व्याकरन अनुवाद पदती तेन नमर उप्सन सही रहेगा नेक्स्ट क्योसन है, कस्या पदत्यों सिक्षनम सर्वम मोखिकम आस्ती, प्रमप्रागत पदत्यों, भंडारकर पदत्यों, पाठे पुस्तक पदत्यों, निर्बाद पदत्यों, सही रहेगा आपका प्रमप्रागत पदत्यों में, तो कोंसी प्रमप्रागत पदत्यों में ज कुन सा होता है लेक नम दो नमर उपसंस सही रहीगा और आज के हमारे अंतिम के उसने में चलते हैं सैंसकर्था मस्ती सैंसकर्थ क्या है विशलेशनात्मक भासा है सर्चनात्मक भासा है विमर्शनात्मक भासा है या संसलेशनात्मक भासा है सैंसकर्थ है आपकी वो संसलेशन आत्मक बासा होती है चार नमर ओप्सन सही रहेगा सैंसकर्ट सिक्षन विदियो के ये इकाउन परसन आपको कैसे लगे कमेंट करके बताएं किसी परकार का अगर आपको कोई डाउट लग रहा है तो वो भी आप जरूर कमेंट करें आप सभी को बहुत बहुत दन्यवाद जे हिंद जे बारत